नमस्कार दोस्तों, 9 मार्च 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करूंगा? वैसे तो एक ही दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, जैसे कि एक आर्टिकल है revive tax increases stub out tobacco product use. Tobacco product को यूज को कम करने के लिए जो बेस्ट अप्रोच रही है आज तक की इंटरनेशनल, बहुत सारी स्टडीज के द्वारा बताया गया कि अगर आप Tobacco प्रोडक्ट्स के ऊपर, सिगरेट, शराब वगैरह चीजों के ऊपर आप टैक्स बढ़ा देते हो तो कहीं ना कहीं एक इंपैक्ट आता है कि लोग इस प्रकार के प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल नहीं करते हैं। इंडिया के अंदर भी टैक्स बढ़ाया गया, लेकिन पिछले चार सालों में ना जीएसटी बढ़ी है ना एनसीसीडी बढ़ा है। तो कुल मिला के बढ़ते इन्फ्लेशन के साथ ये Tobacco प्रोडक्ट्स लोगों के लिए अफोर्डेबल हो रहे हैं। तो यहां पे ऑथर बिल्कुल क्लियर कट शब्दों में बोल रहे हैं रिजो एम जॉन साहब कि भाई Tobacco प्रोडक्ट्स के ऊपर टैक्स बढ़ना चाहिए, तब लोग कम इस्तेमाल करेंगे। ये एक हेल्थ इकोनॉमिस्ट और एडजंक्ट प्रोफेसर हैं Rajagiri college of social sciences Kochi Kerala में। तो इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। फिर ये जो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को चाइना जिस प्रकार से पोर्ट्रे कर रहा है, रिसेंटली चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर वांग यी साहब, उन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दे दिए। इन्होंने बोला कि जो यूएस की इंडो पैसिफिक ये स्ट्रेटजी है, ये इंडो पैसिफिक इलाके में एक प्रकार का नाटो बनाना चाहता है, एशियन नाटो बनाना चाहता है। तो यहाँ पे चाइना के फॉरेन मिनिस्टर क्या कह रहे हैं इसके बारे में एक दो पॉइंट्स देख लेंगे। फिर ये जो रशिया का इन्वेजन हुआ है यूक्रेन का, इससे स्टैगफ्लेशन आ सकता है। स्टैगफ्लेशन का क्या मतलब होता है कि महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया, मतलब लोगों के पास जितनी नौकरी है उतनी ही रही है, उससे कम हो गई, तनख्वाह भी उसी लेवल की आ रही है, लेकिन महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि अब लोगों के लिए अनअफोर्डेबल हो गया है बाकी सारी चीजें देखना। और इकोनॉमिक पुश है नहीं, क्योंकि एक लिमिट से ज्यादा इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा तो कोई भी इन्वेस्टमेंट इकोनॉमी में नहीं होगा। थोड़े इन्फ्लेशन में इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट होते रहते हैं, लिमिट से ज्यादा इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट रुक जाएगा, लोगों की नौकरियां जा रही हैं, पैसा उनके पास उतना ही है, तो फिर ओवरऑल एक ऐसी सिचुएशन आ जाएगी जहां पे कोई भी वे फॉरवर्ड नहीं दिखेगा। फिर नेक्स्ट है debunking an urban myth about Taj Mahal. अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, देखिए इस पर्टिकुलर आर्टिकल को मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं, छोटा सा पॉइंट बता दे रहा हूं। इस आर्टिकल को लिखा है मोहम्मद सलीम बेग साहब ने, रिटायर्ड है जम्मू एंड कश्मीर के डायरेक्टर ऑफ जनरल टूरिज्म। इनका क्या बोलना है? इनका बोलना यह है कि देखिए ताजमहल एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। रिसेंटली हुआ यह कि दिसंबर 2021 में मोदी जी ने काशी विश्वनाथ धाम टेम्पल को यहां पे ओवरऑल इनॉग्रेट किया, और जब टेम्पल को इनॉग्रेट किया गया तो जो सैनिटेशन वर्कर्स थे उनको फ्लावर पेटल्स दिए, उनको सम्मानित किया है यहाँ पे मोदी जी ने। अब इसकी मीडिया कवरेज हुई। इस मीडिया कवरेज के बाद कुछ ऐसा बोला जा रहा है रूलिंग पार्टी के मिनिस्टर्स और कुछ मीडिया आउट, ये जो मीडिया चैनल्स है वो किस प्रकार से इस न्यूज को रिपोर्ट करने लगे कि एक शाहजहां था जिसने ताजमहल बनवाया था और ताजमहल बनवाने के बाद उसने वर्कर्स के हाथ काट दिए थे और यहां पे हम अपने वर्कर्स को फैसिलिटेट कर रहे हैं। तो मुगलों को गलत लाइट में दिखाने का ये जो आ, मतलब सिस्टम है, इसको यहां पे प्रमोट किया जा रहा है कुछ मिनिस्टर्स के द्वारा, ऐसा यहां पे बोल रहे हैं सलीम साहब।
तो यहाँ पे मिस्टर सलीम एक अर्बन मिथ को सॉल्व करने की कोशिश करें। देखिए, ये मिथ तो मैंने आपने भी सुनी है कि भाई शाहजहां, बहुत सारी पिक्चरों में भी बताई गई, एक मूवी आई थी आमिर खान की, मुझे याद नहीं, जिसमें ये बोला गया है कि भाई जो शाहजहां था उसने जो भी उसके वर्कर्स थे जिससे उसने ताजमहल बनवाया था उनके हाथ बाद में काट दिए थे। अब ये एक अर्बन मिथ बता रहे हैं। यहाँ पे ऑथर ये बता रहे हैं कि अगर आप बात करो ताजमहल की, तो ताजमहल में बहुत से स्क्रिप्ट्स लिखे गए। ताजमहल को बनाने के लिए बहुत से mason, stone cutters, inlayers, carvers, painters, calligraphers, dome builders, इन सबको पूरे इंडियन एम्पायर से, सेंट्रल एशिया से, ईरान से बुलाया गया था बनाने के लिए, और इनको अच्छे खासे पैसे दिए गए थे। जैसे आता मोहम्मद नाम का एक स्टोन मेजन था, उसको पांच सौ रुपए महीने के दिए जाते थे। शकीर मोहम्मद नाम, शकीर मोहम्मद जो कि बुखारा का था, उसको चार सौ रुपए महीने के दिए जाते थे। मोहम्मद सज्जाद एक मेजन था मुल्तान का, और चिरंजी लाल, इनको पांच सौ नब्बे रुपए और आठ सौ रुपए प्रति महीने दिए जाते थे। और उस समय पे जो एवरेज तनख्वाह होती थी एक वर्कर की, वो होती थी पंद्रह रुपया एक महीने का। तो इतने हैवी अमाउंट दिया जा रहा है, मतलब ये लीड आप कह सकते हो वर्कर्स रहे होंगे, और ये लीड वर्कर्स ने नीचे के वर्कर्स को भी तनख्वाह बांटी होगी और यहाँ पे काम करवाया होगा। और उसके बाद जब ये ताजमहल बन गया था तो शाहजहां ने फैसिलिटेट भी किया था इन वर्कर्स को। तो ऑथर यही बोल रहे हैं कि हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है कि शाहजहां ने इन वर्कर्स के हाथ काट दिए थे। तो हर जगह पे एक ऐसा नैरेटिव प्रोपाउंड करना जिसमें यह नजर आए कि मुगल्स बहुत वायलेंट थे, दूसरों को मारते थे, ये व्यू पॉइंट प्रोपोगेट करना सही नहीं है, ऐसा सलीम साहब इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बोल रहे हैं। अब चूंकि एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से बहुत कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है तो अलग से मैंने इसको डिस्कस नहीं किया। और एक और आर्टिकल जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा वो है China take away from the war. ये जो रशिया यूक्रेन का वॉर हो रहा है, इससे चाइना को क्या-क्या फायदा होगा, इसके बारे में बात की जा रही है। बहुत सिंपल से फायदे देखो, पहले पूरा फोकस एंटी चाइना था, पूरा फोकस एंटी रशिया हो गया है। इस रिस्पेक्ट में चाइना रशिया के इकोनॉमिक लिंकेजेस बहुत अच्छे हो जाएंगे। चाइना के ऊपर जो सप्लाई चेन की डिपेंडेंसीज है वो भी और स्ट्रांग होंगी। सबका वॉर यूरोप में, सबका ध्यान यूरोप में यूक्रेन वॉर की तरफ चला गया। तो ये सब कुछ पॉजिटिव आउटकम्स बताए जा रहे हैं चाइना के लिए, कुछ निगेटिव आउटकम्स भी हैं, इनको अलग से हम आर्टिकल में डिस्कस करेंगे। तो चार आर्टिकल्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले आज का सबसे मेन आर्टिकल डिस्कस करेंगे, revive tax increases, stub out tobacco product use. आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, इससे काफी मदद मिलती है। आपके बारे में कुछ एक्स्ट्रा, आपके दिमाग में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट हो जो कि आप बताना चाहते हो तो उसको नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो अब देखते हैं, देखिए सबका ध्यान social attention Covid 19 vaccine development में बहुत रहा है। पिछले दो सालों में अगर किसी एक चीज ने सबसे ज्यादा अपनी तरफ ध्यान खींचा है तो वो नोवल कोरोना वायरस पेंडेमिक है। इंडिया में भी लगभग पांच लाख लोगों की जान गई है नोवल कोरोना वायरस पेंडेमिक के चलते। अब इस पेंडेमिक के बीच में हमारे पास एक साइलेंट किलर भी है, और वो साइलेंट किलर कौन है? वो है भाई Tobacco. ये जो Tobacco साइलेंट किलर है ये लगभग 1.35 मिलियन इंडियंस को हर साल मारता है, मतलब तेरह लाख पचास हजार इंडियंस को हर साल मारता है। हर साल लगभग साढ़े तीन हजार इंडियंस Tobacco यूजेज की वजह से मरते हैं।
आप कह सकते हो कि इसकी बहुत हैवी इकोनॉमिक कॉस्ट है। हर साल एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ चालीस, one lakh seventy seven thousand three hundred and forty crore rupees का इकोनॉमिक बर्डन आता है Tobacco यूज की वजह से इंडिया के ऊपर, जो कि इंडिया की एक परसेंट जीडीपी से ज्यादा है। मतलब Tobacco यूजेज इकोनॉमिकली हमारे लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी बता चुका है कि भाई Tobacco एपिडेमिक खतरनाक है, ठीक है ना। भले ये सार्स सीओवी टू जैसा कम्युनिकेबल नहीं है, बट इसके जो प्रोपोर्शंस हैं वो काफी डेंजरस है। और इसका बेस्ट तरीका क्या है, WHO के हिसाब से भी Tobacco यूजेज को कम करने का बेस्ट तरीका ये है कि Tobacco के ऊपर टैक्स बढ़ा दो। क्योंकि अगर आप Tobacco के ऊपर टैक्स बढ़ाओगे तो कहीं ना कहीं जो लोग Tobacco कंज्यूम कर रहे हैं वो अपनी कंज्यूम करने की प्रोपेंसिटी को कम करेंगे और जो लोग कंज्यूम नहीं करते हैं वो इसकी तरफ जाएंगे नहीं। वैसे फॉर एग्जांपल एक सिगरेट सात आठ रुपए की मिल रही है मार्केट में, और मान लो एक सिगरेट, वही सिगरेट बीस रुपए की मिलने लगे, तो सात आठ रुपए में फिर भी एक नॉन यूजर सोचेगा कि चलो एक बार पी के देते हैं, बीस रुपए में सोचेगा यार कौन बीस रुपए खत्म करे, मैं नहीं पी रहा। तो मतलब taxation is a very effective measure to reduce tobacco usage, ऐसा यहां पे बोला जा रहा है। अब इस रिस्पेक्ट में भारत सरकार की तरफ से ऐसा कोई कॉन्क्रीट स्टेप निकल के नहीं आया है जो Tobacco यूजेज को कम करो, ये भी बोला जा रहा है। Goods and services tax legislation आया था 2017 में और उसके बाद से लेकर अब तक Tobacco प्रोडक्ट्स के ऊपर कोई भी सिग्निफिकेंट टैक्स इंक्रीज नहीं हुआ है। अगर देखा जाए तो national calamity contingent duty NCCD 2020-21 में लगाई गई थी, यही बस एक टैक्स इंक्रीज हुआ था जिसके चलते सिगरेट प्राइसेस 5% से बढ़े थे, लेकिन उसके बाद से लेकर अब तक किसी भी बजट में Tobacco के ऊपर दाम नहीं बढ़ाए गए। और प्री जीएसटी एरा में चले जाइए तो भारत सरकार और राज्य की सरकारें फिर भी Tobacco के ऊपर टैक्स वगैरह बढ़ा रही थी, लेकिन जब से जीएसटी लागू हो गया है तब से सिर्फ एनसीसीडी ही एक एक्स्ट्रा टैक्स आया Tobacco के ऊपर, बाकी Tobacco पे वही पुराना जीएसटी का टैक्स लग रहा है। अब यूनियन बजट 2022-23 में लोगों को बड़ा उम्मीद थी कि भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस Tobacco प्रोडक्ट के ऊपर टैक्स बढ़ा देगी, बट एक्चुअली में ऐसा यहां पे हुआ नहीं। Okay, finance minister Nirmala Sitharaman ji ने अपनी बजट स्पीच दी, सबको एक्सपेक्टेड था कि भाई यहाँ पे Tobacco के ऊपर टैक्स लगेगा, Tobacco के ऊपर टैक्स लगा नहीं, और जब टैक्स लगा नहीं तो आईटीसी Indian Tobacco कॉर्पोरेशन नाम के जो स्टॉक्स थे बजट के प्रेजेंटेशन के बाद 6% बढ़ गए। और वैसे तो आईटीसी डाइवर्सिफाई कर रहा है दूसरे बिजनेसेस में भी, लेकिन जो 85% रेवेन्यू है आईटीसी का वो Tobacco प्रोडक्ट से आता है। तो जब Tobacco प्रोडक्ट्स के ऊपर यहां पे कोई एक्स्ट्रा टैक्स नहीं लगा यूनियन बजट में, तो Tobacco प्रोडक्ट्स के ओवरऑल स्टॉक्स बहुत तेजी से ऊपर की तरफ गए। लेकिन देखिए ये सही नहीं है, ये पब्लिक हेल्थ के पर्सपेक्टिव से बिल्कुल भी ठीक नहीं है। क्यों बिल्कुल भी ठीक नहीं है? क्योंकि क्या है, देखिए भारत सरकार अपने हेल्थ बजट को बढ़ा रही है। 2.2 percent of the GDP health budget हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी हम हेल्थ के पर्सपेक्टिव में इनफ नहीं कर पा रहे हैं, हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कम पड़ रहा है। तो हेल्थ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कम पड़ रहा है तो टोबैको रिलेटेड जो हेल्थ एलिमेंट्स है इनको सॉल्व करने के लिए क्या कर सकते हो कि आप टोबैको के ऊपर टैक्स बढ़ा दो। तो जब टोबैको के ऊपर टैक्स बढ़ जाएगा लोग कम इस्तेमाल करेंगे, लोग कम इस्तेमाल करेंगे तो कम बीमार होंगे, तो पब्लिक हेल्थ एक्सपेंडिचर के ऊपर कम प्रेशर आएगा। एक बात तो यहाँ पे ये बताई जा रही है। दूसरी बात यहाँ पे ये बताई जा रही है कि पिछले कुछ सालों में इन्फ्लेशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है और टोबैको के ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगानी है, तो बढ़ते इन्फ्लेशन के बीच में अगर टोबैको के ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स आप नहीं लगाओगे तो टोबैको के दाम नहीं बढ़ेंगे, और जब टोबैको के दाम नहीं बढ़ेंगे तो कंपेरेटिवली टोबैको लोगों के लिए अफोर्डेबल हो जाएगा। तो पिछले पांच से छह सालों में टोबैको लोगों के लिए अफोर्डेबल हो गया है, ऐसा यहां पे बताया जा रहा है, जिससे उसका यूजेज बढ़ रहा है। फिर एक और बात यहां पे बोली गई है कि जो बीड़ी नाम का प्रोडक्ट होता है इसके ऊपर कोई भी सेस लेवी नहीं किया जाता है अंडर जीएसटी। सारे टोबैको प्रोडक्ट्स के ऊपर सेस लेवी किया जाता है, बीड़ी के ऊपर सेस नहीं लेवी किया जाता है, जबकि इसके ऊपर भी सेस लेवी होना चाहिए। देखिए बीड़ी एक ऐसा टोबैको है जो कि लो इनकम के लोग इस्तेमाल करते हैं, मिस्त्री, लेबर, मजदूर, इस प्रकार के लोग बीड़ी इस्तेमाल करते हैं। मतलब मैं आपको बता दूं कि टोबैको कंजम्पशन इतना डोमिनेंट है, जब मैं सैनिक स्कूल में पढ़ता था कुछ लड़कों को तो इतनी गंदी आदत लगी थी सिगरेट की कि जब सिगरेट के पैसे खत्म हो जाते थे तो वो बीड़ी फूकने लगते थे, क्योंकि पूरा बंडल एक दो रुपए का आ जाता था। तो ये बीड़ी के भी दाम बढ़ने चाहिए ओवरऑल अगर आपको टोबैको यूजेज को मार्केट में कम करना है तो। तो बस इस पूरे के पूरे आर्टिकल का यही एक पर्सपेक्टिव है कि आप टोबैको प्रोडक्ट्स के ऊपर टैक्स बढ़ाओ, जब इनके ऊपर टैक्सेस बढ़ेंगे ये प्रोडक्ट्स लोगों के लिए अनअफोर्डेबल हो जाएंगे, लोग इनको इस्तेमाल करना बंद कर देंगे। This is the simple core of this article. ठीक है, अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल क्या है? Clear signals, India and China must take on board global currents that could reshape ties. देखिए चाइना यहां पे ओपनली ये क्लेम कर रहा है कि जो यूएस की इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है ये नाटो का एक इंडो पैसिफिक वर्जन बनाना चाहती है। जिस प्रकार से यूरोप में और वेस्टर्न अमेरिका, वेस्टर्न वर्ल्ड में नाटो एक मिलिट्री ग्रुप बन के सामने आया है, उसी प्रकार से इंडो पैसिफिक वर्जन के अंदर यूएस एशिया में और इंडो पैसिफिक के इलाके में एक नाटो बनाने की कोशिश कर रहा है। ऐसा Chinese foreign minister Wang Yi साहब ने सात मार्च को बोला। और चाइना ओपनली यूएस के अगेंस्ट स्टेटमेंट देता रहता है, ये बातें तो देखो आपको पता ही है। फिर अगर क्या बताया जा रहा है कि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएस की जो ग्रुपिंग है क्वाड, इस ग्रुपिंग को हमेशा से बीजिंग बोलता है एशियन नाटो, जबकि इंडिया ने स्पेसिफिकली हमेशा ये बोला है कि this is not NATO, this is not a military grouping, this is a geopolitical grouping, जो कि इकोनॉमी के फील्ड में और इंटरनेशनल स्टेबिलिटी के फील्ड में एक रूल बेस्ड ऑर्डर को लाने की कोशिश करता है। तो स्पेसिफिकली बार बार यहां पे इंडिया चाइना को बोल चुका है कि हम किसी भी प्रकार की मिलिट्री ग्रुपिंग बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, लेकिन बीजिंग ये बोलता है कि इंडिया एक मिलिट्री ग्रुपिंग बनाने की कोशिश कर रहा है। फिर रिसेंटली क्या हुआ कि मिस्टर वोंग बीजिंग में बोल रहे थे, ठीक है ना, during the National People's Congress, और इन्होंने यूएस के ऊपर इल्जाम लगाया कि यूएस ज़बरदस्ती जियोपॉलिटिकल राइवलरी को बढ़ा रहा है, एक्सक्लूसिव क्लब्स बना रहा है। क्लब्स में ये बात कर रहे हैं क्वाड की, ये बात कर रहे हैं ऑकस की। तो इस प्रकार के मिलिट्री अलायंसेस को बढ़ा के चाइना को पुश बैक करने की कोशिश कर रहा है। एक फाइव फोर थ्री टू की स्ट्रेटजी यहाँ पे अपना रहा है। Five four three two four मतलब क्वाड हो गया, थ्री मतलब ऑकस हो गया। तो इस प्रकार की स्ट्रेटजी बना के बायलेटरल मिलिट्री अलायंस में एक कंट्री के साथ ये जो फाइव आईज इंटेलिजेंस नेटवर्क बनाया, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ फाइव आईज इंटेलिजेंस नेटवर्क में कौन कौन सी कंट्री है। तो फाइव आईज इंटेलिजेंस नेटवर्क को फाइव बोला, क्वाड को फोर बोला, फिर ऑकस को थ्री बोला, बायलेटरल मिलिट्री अलायंसेस को टू बोला, और इस प्रकार के अलायंसेस के थ्रू यूएस अपने फुटप्रिंट को इस इंडो पैसिफिक रीजन में बढ़ा रहा है और चाइना को पुश बैक करने की कोशिश कर रहा है। फिर यूक्रेन की क्राइसिस के लिए भी बीजिंग यहाँ पे नाटो को ही ब्लेम कर रहा है और रशिया के प्रति अपना पूरा दोस्ती यहाँ पे बीजिंग ने दिखाने की कोशिश की है। फिर ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है कि चार फरवरी को जब दोनों कंट्रीज के लीडर व्लादिमीर पुतिन और शी जिनपिंग आपस में मिले तो यहाँ पे इन दोनों ने बैठ के बातचीत की। इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को कंबाइंड तरीके से इन्होंने क्रिटिसाइज किया। और मैं आपको बता दूँ, रशिया ने भी यहाँ पे इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को क्रिटिसाइज किया है और इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को सपोर्ट करता है इंडिया। तो क्या इसके चलते इंडिया रशिया के रिश्ते खराब होंगे? बहुत कम चांसेस हैं, क्योंकि रशिया भी स्ट्रेटेजिकली इंडिया के साथ इन्वॉल्व होना चाहता है और इंडिया भी इन्वॉल्व होना चाहता है। और इंडिया वैसे भी पहले बोल चुका है कि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का मतलब ये नहीं है कि हम यूएस की फॉरेन पॉलिसी लाइन को टो करेंगे, हम अपने सोवरेन डिसीजंस खुद लेंगे, ऐसा इंडिया बहुत क्लियरली बोल चुका है। बार बार इंडिया ये सबमिट करता रहता है कि Quad is not a military product, हम जिस पैक्ट में सॉल्व मतलब शामिल हो रहे हैं, हम मिलिट्री के पर्पसेस से शामिल नहीं हो रहे हैं, हम एक रूल बेस्ड ऑर्डर को बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, जयशंकर साहब ने तो ओपनली बोला कि कुछ कंट्रीज, और ये कुछ कंट्रीज का मतलब चाइना है, कि चाइना एशियन नाटो की बात कर रहे हैं, लेकिन हम किसी भी प्रकार का एशियन नाटो यहाँ पे नहीं बना रहे। फिर यहाँ पे वांग यी साहब ने यह भी बोल दिया कि इंडिया और चाइना एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करने चाहिए, हम दोनों अच्छे दोस्त हैं, हमारा कॉपरेशन होना चाहिए, तीसरी कंट्रीज आके हमारे बीच में इश्यूज को बिगाड़ के जा रहे हैं। तो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर साहब की तरफ से, और पहले भी जो इंडिया का फॉरेन पॉलिसी स्टांस रहा है उसमें क्लियर कट ये रहा है कि भाई हम अपनी सोवरेन फॉरेन पॉलिसी को फॉलो करते हैं। भले ही यूएस के साथ रिश्ते अच्छे थे, हमारे चाइना के साथ भी रिश्ते अच्छे थे, इनफॉर्मल समिट्स हुई थी, ममल्लापुरम में शी जिनपिंग आए थे। यहाँ पे सारी गड़बड़ कब शुरू हुई? जब एलएसी पे, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे इंक्रोचमेंट किया चाइना ने, और उसके बाद से इंडियन सरकार का बिल्कुल सीधा स्टैंड रहा है कि अगर आपको बायलेटरल लेवल पर रिश्ते अच्छे करने हैं तो बाउंड्री पे इंस्टेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। और चाइना का क्या बोलना है कि बाउंड्री पे इंस्टेबिलिटी रहने दो, हम बायलेटरली इकोनॉमिकली इंगेज करते हैं। तो ओवरऑल जो यहाँ पे आप कह सकते हो कि जो सिनारियोस दिखाए जा रहे हैं वांग ई के द्वारा और इंडिया के द्वारा, इन सिनारियोज में एक मिसमैच है। चाइना चाहता है कि बाउंड्री पे जो हो रहा है वो होने दो, हम इकोनॉमिक रिश्ते अच्छे रखते हैं, बाकी एंगेजमेंट अच्छा रखते हैं। इंडिया ने साफ साफ ये बोला है कि जब तक बाउंड्री पे चीजें सॉर्ट आउट नहीं होती हैं तब तक इकोनॉमिक रिश्ते और बाकी बायलेटरल एंगेजमेंट्स नहीं रह सकते। इंडिया की भी मजबूरी है इंपोर्ट करना, इसलिए हम इंपोर्ट करने ज्यादा कुछ बोल नहीं रहे। 11 मार्च को next round of military talks होने वाली है। अगर चाइना सच में सीरियस है इंडिया के साथ रिश्ते सुधारने के लिए तो मोस्ट प्रॉब्ली कुछ डिसएंगेजमेंट और कुछ सॉल्यूशंस इस पर्टिकुलर मीटिंग में निकलेंगे। Let's see निकलते हैं कि नहीं निकलते हैं, 11 मार्च ज्यादा दूर नहीं है। फिर नेक्स्ट आते हैं global stagflation risk. India will have to cut fuel taxes और risk both faster inflation and slower growth. तो भैया तीन हफ्ते हो चुके हैं रशियन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन को, और इसकी इकोनॉमिक कॉस्ट केवल रशिया यूक्रेन पे नहीं, पूरे के पूरे ईस्टर्न यूरोप पे अब पड़ना शुरू हो गई है। रशिया के ऊपर जबरदस्त फाइनेंशियल सैंक्शंस लगा दिए गए हैं यूएस के द्वारा, इनके वेस्टर्न अलाइज के द्वारा, और रूबल की वैल्यू 60% गिर चुकी है अगेंस्ट डॉलर। ऑब्वियस ही बात है, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, रशियन करेंसी की डिमांड घटेगी, रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगे हैं तो ऑब्वियस ही बात है रशियन करेंसी में कोई डील नहीं करना चाहेगा, रशियन करेंसी में कोई डील नहीं करना चाहेगा तो उसकी डिमांड करेगी, इसलिए रूबल 60% गिर गया है अगेंस्ट डॉलर। ठीक है, बहुत सारी कमोडिटीज के दाम इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ गए हैं। वीट की बात कर लीजिए, कॉर्न की बात कर लीजिए, metals like nickel and aluminium की बात कर लीजिए, क्रूड ऑयल की बात कर लीजिए, गैस की बात कर लीजिए, इन सब चीजों के मतलब दाम इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ गए हैं। जो ब्रेंट क्रूड फ्यूचर्स है इसके दाम भी बहुत ज्यादा हैं। जुलाई 2008 के बाद सबसे ज्यादा दाम ब्रेंट क्रूड फ्यूचर्स के अभी के लिए देखने को मिल रहे हैं। अभी के लिए जो ब्रेंट क्रूड फ्यूचर्स के दाम हैं वो 29% हाई हैं उस समय से जब 24 फरवरी को यहाँ पे इन्वेजन शुरू हुआ था। 24 फरवरी को जब इन्वेजन शुरू हुआ था उस समय पे जो तेल के दाम थे और अभी के तेल के दाम लगभग 30%, 29% यहाँ पे बढ़ चुके हैं। भैया नेचुरल गैस के दाम यूरोप में बढ़ रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कजाकिस्तान के अंदर प्रॉपर प्रोटेस्ट हो चुके हैं सरकार के अगेंस्ट नेचुरल गैस के दाम बढ़ने की वजह से, और यूरोप में नेचुरल गैस के दाम बढ़ रहे हैं। और अगर रशिया के ऊपर और सैंक्शंस लगाए गए और कल की डेट में रशिया का दिमाग घूम गया कि हम नहीं दे रहे नेचुरल गैस यूरोप को, हालाँकि इतना रशिया नहीं कर सकता क्योंकि रशिया की इकोनॉमी प्राइमरली इन एक्सपोर्ट्स पे डिपेंडेंट है, और यूरोप भी रशियन गैस को बैन करने वाला नहीं, जर्मनी जैसी कंट्रीज तो अफोर्ड ही नहीं कर सकती क्योंकि उनको रशियन गैस की जरूरत है, कहीं और से खरीदेंगी तो महँगी पड़ेगी, लॉजिस्टिकल इश्यूज आ जाएंगे वगैरह वगैरह। तो यूरोप को रशिया से गैस खरीदनी ही खरीदनी। अगर इस सप्लाई चेन में कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं, इश्यूज आते हैं, तो गैस के दाम बढ़ेंगे, और जब गैस के दाम बढ़ते हैं तो सर्दियों के समय पे स्पेसिफिकली यूरोप में काफी प्रॉब्लम आ जाएगी। अब यूएस का क्या है भैया, यूएस तो काफी हद तक एनर्जी में सेल्फ डिपेंडेंट है। प्रॉब्लम यहां पे यूरोप की है। यूएस यहां पे रशियन ऑयल बैन कर चुका है, अब रशिया से कोई ऑयल यूएस के अंदर नहीं आएगा, ऐसा यहां पे यूएस बोल चुका है, यूके भी बोल चुका है। लेकिन बाकी यूरोपियन नेशंस का क्या, अगर वो रशियन एनर्जी एक्सपोर्ट्स को बैन करते हैं तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। रशिया यूरोप की 40% गैस रिक्वायरमेंट देता है, रशिया यूरोप की 25% ऑयल रिक्वायरमेंट देता है, रशिया यूरोप को 50% कोल देता है उनका। तो अब ऐसे केसेस में अगर ये exports from Russia to Europe बंद होते हैं तो प्रॉब्लम ना केवल रशिया को होगी, प्रॉब्लम यहां पे यूरोप को भी होगी।
तो इस पूरे के पूरे आप कह लो क्वैगमायर में ये यूक्रेन का इशू एक रोड़ा बन के खड़ा हो गया है और यूएस यहाँ पे बहुत अलग तरीके से काम कर रहा है। यूएस यहाँ पे टेम्पर्स को कूल डाउन करने की कोशिश नहीं कर रहा, वो हालात और खराब कर रहा है बैन जैसी चीजों करके, क्योंकि यूएस कहीं ना कहीं एनर्जी प्रोडक्शन में सेल्फ डिपेंडेंट है, बट ये यूरोपियन कंट्रीज नहीं है। तो आगे आने वाले समय में बिजनेसेस के लिए, फैक्ट्रीज के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए काफी प्रॉब्लम हो सकती है, दाम बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ सकते हैं। यूरो एरिया में इन्फ्लेशन फरवरी में 5.8% था और उसकी वजह यह थी कि 31% एनर्जी प्राइसेस बढ़ चुकी हैं और आगे आने वाले समय में एनर्जी प्राइसेस और बढ़ेंगी, तो इसके चलते यूरोप के जो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स हैं वो डेफिनेटली यहां पे कम होंगे। जनवरी 2022 की बात की जाए तो जो ग्लोबल ग्रोथ का एस्टिमेशन था ओमिक्रॉन वेरिएंट के चलते वो था लगभग 4.4%, वो अब और कम होते यहां पे नजर आ रहा है यूक्रेन के इस वॉर के चलते। एनालिस्ट ने यहां पे प्रोजेक्ट किया है कि ऑयल की कीमत 180 डॉलर प्रति बैरल, कुछ तो ये बोल रहे हैं कि 200 डॉलर प्रति बैरल को भी यहां पे क्रॉस कर सकती है और इतनी वैल्यू अगर क्रॉस करती है तो पूरी दुनिया को इसका शॉक दिखेगा, इंक्लूडिंग इंडिया। इंडिया के अंदर 2019 में एक पेपर रिलीज किया गया था आरबीआई के रिसर्चर्स के द्वारा, the impact of crude price shock on India's current account deficit, inflation and fiscal deficit. इस पेपर के हिसाब से यह बोला गया था कि ऑयल के दाम अगर पर बैरल 10 डॉलर से बढ़ते हैं तो इंडिया के अंदर इन्फ्लेशन 49 बेसिस पॉइंट से बढ़ेगा। तो पैंसठ डॉलर पर बैरल के ऊपर अगर ऑयल हर 10 डॉलर बढ़ता है पर बैरल पे तो 49 बेसिस पॉइंट्स यहां पे इन्फ्लेशन बढ़ेगा। इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब यह हो गया कि इंक्रीज्ड फ्यूल कॉस्ट्स की वजह से इंडिया के अंदर भी आगे आने वाले समय में इन्फ्लेशन बहुत बढ़ने वाला है। तो अब दो ऑप्शन निकल सकते हैं। पहला ऑप्शन तो ये कि भारत सरकार जितना भी दाम बढ़ रहा है वो लोगों को ट्रांसफर ऑन कर दे। अब लोगों को ट्रांसफर ऑन कर देगा, पता चला जो एक लीटर पेट्रोल गाड़ी में डलाने के लिए लोग एक सौ आठ रुपए खरीद रहे हैं वो ढाई सौ रुपए प्रति लीटर मिलने लगा, तो लोग जाना ही छोड़ देंगे गाड़ियों में। दूसरा, भारत सरकार ही पूरा का पूरा सब्सिडी देने लगे, सारी एक्स्ट्रा कॉस्ट सब वो कर ले, मतलब एब्जॉर्ब कर ले। तो ऐसे केसेस में भारत सरकार की फाइनेंशियल कंडीशन बिगड़ जाएगी। ऑलरेडी भारत सरकार की फाइनेंशियल कंडीशन बिगड़ी लग रही है पेंडेमिक के चलते, ऊपर से ये इंक्रीज्ड ऑयल प्राइसेस किस प्रकार से अफेक्ट करेंगे आगे आने वाले कुछ महीने में हमें क्लियर कट नजर आएगा। Next, China's take away from the war. While developments in Ukraine present some challenges, they promise more positive outcomes for China. यहां पे क्या बताया जा रहा है? देखिए भाई, जब UN US sponsored United Nation Security Council का रेजोल्यूशन आया रशिया को कंडेम करते हुए, तो चाइना यहां से कर गया एब्सटेन। वैसे तो चाइना यहां पे अगेंस्ट वोट करने वाला था, इसके वीटो करने वाला था, लेकिन वहां पे यूएस ने एश्योरेंस दी कि हम मिलिट्री लेड इंटरवेंशन की बात नहीं करेंगे, तो चाइना यहां पे एब्सटेन कर गया। 2014 में भी कुछ ऐसा हुआ था कि चाइना ने जब रशियन एग्रेशन इन क्रीमिया के ऊपर वोट आया था यूएनएससी में, चाइना ने एब्सटेन किया था। मतलब लंबे समय से चाइना की ये ऑफिशियल पॉलिसी रही है कि भाई हम ओवरऑल प्रो रशिया रहेंगे, यूएस को उसके इंटरनेशनल पॉलिसी एजेंडा में एक लिमिट से ज्यादा हम सपोर्ट नहीं करेंगे। अब बात यहां पे यह है कि चाइना का स्टेटस क्या है एज अ रिस्पॉन्सिबल पावर।
देखिए, पहली बात तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम की चीज चाइना में समझ में नहीं आती, क्योंकि चाइना में एक तानाशाह की सरकार है। जी जिनपिंग एक डिक्टेटर लीडर है, तानाशाह है, उनको किसी प्रकार के इलेक्शंस फेस नहीं करने पड़ते। उनके अगेंस्ट अगर आप चाइना में कुछ बोलोगे तो रातों रात उठवा लिए जाओगे, पता चला तुम्हारे टुकड़े शहर के किसी कोने में पड़े हैं, तो मतलब बहुत डेंजरस हिसाब है। इंडिया के अंदर तो हम अपने इलेक्टेड लीडर्स को कुछ बोल सकते हैं, उनको अकाउंटेबल ठहरा सकते हैं, चाइना में ऐसा कुछ भी नहीं है। अब चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की ट्वेंटियथ नेशनल पार्टी कॉन्फ्रेंस यहां पे होने वाली है। चाइना की सरकार कितनी अकाउंटेबल है और उसको अकाउंटेबल ठहराएगा कौन? इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की वो सुनते नहीं, वहां के लोगों की वो सुनते नहीं, किसी भी प्रकार की डेमोक्रेसी है नहीं। तो यहाँ पे एक पार्टी का राज चल रहा है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, और जो कम्युनिस्ट कम्युनिस्ट पार्टी की कमान अपने हाथ में फैला है, लिटरली वही डिसाइड कर रहा है कि चाइना यहाँ पे क्या करेगा। अब इसके चलते चाइना की अकाउंटेबिलिटी तय नहीं हो पा रही है। ऐसा बताया जा रहा है कि इस यूक्रेन वॉर से पहले रशियन प्रेसिडेंट और व्लादिमीर पुतिन की मीटिंग हुई थी, sorry Russian president Vladimir Putin और president of China Xi Jinping की मीटिंग हुई थी। और इस बात की चांसेस है कि व्लादिमीर पुतिन साहब ने जी जिनपिंग से बोला होगा कि मैं यूक्रेन को इन्वेड करूंगा। तो जी जिनपिंग साहब ने समझाया होगा कि विंटर ओलंपिक्स तक रुक जाओ, विंटर ओलंपिक्स के बाद तुम कर देना इंक्लूड। हालांकि बातचीत अगर हुई भी होगी तो चाइनीज प्रेसिडेंट को सिर्फ इतना ही पता होगा कि डोनेट्स और लुहांस्क के ऊपर हम अटैक करेंगे, ये नहीं पता होगा कि पूरा यूक्रेन के ऊपर अटैक हो जाएगा। बहरहाल चाइना को क्या पता था क्या नहीं पता था उससे फर्क नहीं पड़ता। चाइना ने ओवरऑल अपने ऑफिशियल पॉलिसी स्टांस में यह बोला है कि रशियन एक्शन एक इन्वेजन नहीं है। इंडिया ने तो एक बहुत बैलेंस स्टेटमेंट दिया, हमने बहुत प्रो रशियन स्टेटमेंट भी नहीं दिया, प्रो यूक्रेन स्टेटमेंट भी नहीं दिया, बट चाइना ने प्रो रशियन स्टेटमेंट दिया और anti US anti NATO statement दिया। ओवरऑल नाटो के एक्शंस को ओपनली क्रिटिसाइज किया है यहाँ पे चाइना ने, और चाइना ने रशियन एक्शन को इन्वेजन नहीं माना है। तो इनडायरेक्ट तब शब्दों में यूक्रेन के इन्वेजन को यहां पे ओवरऑल आप कह सकते हो अटेस्ट कर दिया है चाइना ने। रशिया के इतना ज्यादा प्रो हो गया है वो। रीजन क्या है? रीजन सिंपल है, कल की डेट में चाइना भी कुछ ऐसा कर सकता है, कल की डेट में ताइवान के ऊपर चाइना अटैक कर सकता है। इंडिया के ऊपर तो खैर इनकी अटैक करने की औकात है नहीं, क्योंकि जिस प्रकार का रिस्पॉन्स जाएगा ये एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, ताइवान के ऊपर डेफिनेटली ये अटैक कर सकते हैं। लंबे समय से ये बोल भी रहे हैं कि भाई हम मिलिट्री एक्शन कर सकते हैं, ताइवान के ऊपर अटैक कर सकते हैं। फिर चाइना को बहुत हद तक जिनजियांग रीजन में ह्यूमन राइट्स वायलेशन के लिए देखा जाता है। अब खास बात यहां पे ये है कि इस पूरे यूक्रेन क्राइसिस के चलते एक चीज हो गई, चाइना के ऊपर से दुनिया का ध्यान हट गया। अब तक क्या था कि पूरी दुनिया की नजरों में चाइना विलन था, लेकिन अब क्या है कि भाई अब चूंकि यूक्रेन वॉर की तरफ चीजें चली गई हैं, ध्यान चला गया, तो साउथ चाइना सी में जो आइलैंड कंस्ट्रक्ट करता था चाइना, उसके बारे में कोई बात नहीं हो रही। जिनजियांग में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन होते हैं उसके बारे में कोई बात नहीं हो रही है। चाइना की वोल्फ वॉर या डिप्लोमेसी के बारे में कोई बातचीत नहीं हो रही है। तो कुल मिला के जो एंटी चाइना प्रोपोगंडा चलता था वो बंद हो गया है, ठीक है। और ये चाइना इस बात पे खुश है क्योंकि पूरा का पूरा ध्यान यूक्रेन वॉर की तरफ चला गया।
प्लस ये जो पूरा का पूरा पचड़ा चल रहा है रशिया वर्सेस वेस्ट का यूक्रेन के अंदर, इसके चलते कुछ मैकेनिज्म अब कमजोर पड़ने वाले हैं। इंडो पैसिफिक में यूएस की स्ट्रेटजी कमजोर पड़ सकती है, उसके ऊपर ध्यान नहीं जाएगा। क्वाड के ग्रुपिंग के ऊपर उतना ध्यान नहीं जाएगा, क्योंकि सबका ध्यान यूक्रेन के ऊपर चला गया और कई महीनों सालों तक ध्यान इस चीज के ऊपर रहेगा। तो इस बीच में चाइना को काउंटर करने के लिए जो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट हो रही थी उसके ऊपर ध्यान थोड़ा कम जाएगा लीडर्स का, तो चाइना को एक लीवे मिल जाएगा, एक स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी अपने आप को और ताकतवर करने के लिए। तो इस रिस्पेक्ट में बताया जा रहा है कि ये यूक्रेन वॉर चाइना के लिए हेल्पफुल हो सकता है। हाँ, कुछ चीजों में चाइना को नुकसान भी है, जो कि क्रूड ऑयल इंपोर्ट्स चाइना में भी महंगे होंगे, ओवरऑल डिमांड कम होगी, चूंकि वॉर वगैरह छिड़ा हुआ तो इकोनॉमिक नुकसान हो सकता है चाइना को। ये सब प्रॉब्लम तो पूरी दुनिया को हो रही है, चाइना को भी यहाँ पे हो सकती है। तो I hope आपको कुछ ना कुछ इस पर्टिकुलर आर्टिकल सीखने को मिला। अविनाश गोडबोले सामने इस आर्टिकल का। Have a great difference. I hope आपको इस प्रकार के लेक्चर से कुछ ना कुछ जानने सीखने को मिलता है। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देते रहिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ। Have a great difference, good bye, ध्यान रखिए अपना।